साथियों नमस्कार। लंबे इंतजार के बाद हरियाणा सरकार का आदेश हुआ जारी। हरियाणा शिक्षा विभाग ने लिया बड़ा फैसला प्राइमरी स्कूलों को खोलने से संबंधित। आज इस वीडियो में हम वो लेटर भी दिखाएंगे जो आज अभी-अभी हरियाणा सरकार ने जारी किया है, हरियाणा शिक्षा विभाग ने जारी किया है प्राइमरी की क्लासों को खोलने के लिए, प्राइमरी के स्कूलों को खोलने के लिए। तो किस दिन से हो जाएंगी क्लास शुरू, किस किस कंडीशन के साथ होंगी शुरू, उस लेटर को पढ़कर आपको बताएंगे कि क्या-क्या रखनी है सावधानियां विद्यार्थियों को, अभिभावकों को और स्कूल को, किस प्रकार लगेंगी क्लासेज, कितने बजे से कितने बजे तक आना है स्कूल, तो कितना समय बच्चों को बिताना है स्कूल में, ये सारी बातें सभी प्रश्नों के उत्तर हम इस छोटी सी वीडियो में आपको दे देंगे। यदि साथियों चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना, क्योंकि सबको इंतजार है इस लेटर का और इस जानकारी का। तो लीजिए बिना देर लगाए करते हैं वो लेटर शुरू, जिसमें एक एक बात को हम खोलकर बताएंगे आपको तुरंत अभी। तो साथियों ये है वो लेटर जो गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा विद्यालय शिक्षा निदेशालय की तरफ से राज्य के सभी डीओज, डीडब्ल्यूओज और बीओज और जिला परियोजना समन्वयक को लिखा गया है और विषय है reopening of school from 24 February 2021, यानी 24 फरवरी 2021 को स्कूलों का रीओपनिंग के लिए ये लेटर है। और जो तीसरी कक्षा से लेकर पांचवीं तक के विद्यार्थियों का स्कूल दोबारा खोला गया है जो कोविड नाइन्टीन की वजह से बंद था। तो साथियों इसमें कुछ सावधानियां दिखानी है। तो उपरोक्त विषय के संदर्भ में उल्लेख है कि कोविड नाइन्टीन की महामारी के चलते विद्यार्थियों की शिक्षा के महत्व एवं गंभीरता को समझते हुए सरकार का निर्णय लिया गया सरकार द्वारा कि अब तीसरी कक्षा से पांचवीं कक्षा के विद्यार्थियों के लिए 24 फरवरी 2021 से प्रतिदिन 3 घंटे सुबह 10 बजे से 1:30 बजे के बीच सभी सरकारी और प्राइवेट स्कूलों को दोबारा से शुरू कर दिया जाए। इसके तहत विद्यालय में आने से पहले विद्यार्थियों द्वारा अपने माता-पिता या अभिभावकों की लिखित परमिशन विद्यालय मुखिया या कक्षा के अध्यापक को देनी जरूरी होगी। ऐसे विद्यार्थी जो ऑनलाइन माध्यम से पढ़ाई जारी रखना चाहते हैं उनके लिए ऑनलाइन सुविधा जारी रहेगी। ऐसे विद्यार्थियों को विद्यालय में उपस्थित होने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा और ना ही विद्यालय से उसका नाम काटा जाएगा। और साथियों इस दौरान विद्यालय में प्रवेश, ठहराव और पठन पाठन के दौरान यानी पढ़ने लिखने के दौरान हरियाणा जो आपदा प्रबंधन विभाग का जो लेटर है उसकी अनुपालना संबंधी करी जाएगी। प्रोटोकॉल के अनुसार विद्यार्थियों और अध्यापकों का तापमान डेली जांचा जाएगा तथा सामान्य तापमान से अधिक पाए जाने पर स्कूल में प्रवेश नहीं दिया जाएगा, यानी एंट्री नहीं दी जाएगी। ऐसे सभी संबंधित का डाटा संबंधित विद्यालय दैनिक आधार पर विभाग द्वारा उपलब्ध कराए गए ऐप, मोबाइल ऐप के पर भरा जाएगा तथा स्वास्थ्य विभाग द्वारा बनाए गए नोडल अधिकारी के साथ साथ मुख्य चिकित्सा अधिकारी यानी सीएमओ एवं डीसी कार्यालय को भी आवश्यक कार्य कार्रवाई हेतु उपलब्ध करवाया जाएगा। पूरे विद्यालय परिसर को कक्षाओं के सत्र के अनुसार अलग अलग wing, senior secondary, secondary, middle और प्राइमरी में बांटा जाएगा। एसओपी के सभी नियमों के पालन के उपरांत ही भी यदि कोई बच्चा कोविड पॉजिटिव पाया जाता है तो विद्यालय मुखिया द्वारा विद्यालय प्रबंधन समिति के सहयोग से उच्च अधिकारीगण के संज्ञान में लाकर उसकी कक्षा के पूरे विंग को 10 दिन के लिए बंद करने का निर्णय लिया जाएगा तथा विद्यालय परिसर को सैनिटाइज कर दिया जाएगा। यदि एक से अधिक विंग के विद्यार्थी पॉजिटिव आते हैं तो विद्यालय को 10 दिन के लिए बंद करना पड़ेगा और पूरी प्रक्रिया पूरे विद्यालय के लिए अपनाई जाएगी। और साथियों, सैनिटाइजेशन वगैरह, साफ सफाई का, टास्क संबंधी बातें का, बाहर बैठने की योजना का, विद्यालय में एंट्री का और निकास का, ठहराव के दौरान नियम, शौचालय उपयोग के लिए निर्देश, ये सारी बातें ये आज संज्ञान में लेनी पड़ेंगी। और ये है वो पूरा कंप्लीट लेटर और ये है सहायक निदेशक शैक्षिक महानिदेशक मौलिक शिक्षा हरियाणा पंचकूला की तरफ से। और ये आज का जो लेटर है आज जारी हुआ है। इस प्रकार प्राइमरी भी खुल गया स्कूल और स्कूल हुए दोबारा से शुरू। तो साथियों, ये आज की लेटेस्ट अपडेट है। यदि ये अपडेट आपको अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर भी करना, ताकि हर किसी को पता चल जाए कि स्कूल किन कंडीशन के तहत खोले गए हैं, किस किस क्लास के लिए खोले गए हैं। तो इसलिए अधिक से अधिक शेयर करोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों को, अभिभावकों को और अध्यापकों को फायदा होगा। तो आज की इस वीडियो में जल्द मिलेंगे अगली शिक्षा जगत से जुड़ी अपडेट में। तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।